Next question, question says, uh, 1990 का सवाल है। Question says a heavy uniform chain lies on a horizontal table top. If the coefficient of friction between the chain and a table is 0.25, then the maximum fraction of length of the chain that can hang over one edge of the table will be. Uh, हमारे ऑप्शंस है 15%, 20%, 25% या फिर 35%। नाउ, uh, इस सवाल को मैं चाहूँगा हम इसका रिजल्ट जो है वो डिराइव करें और इसका रिजल्ट को हमने फिर ध्यान भी रखना है। इस तरह के सवाल कई बार, अ, आपके, अ, अ, कोचिंग के या अदरवाइज एग्जाम्स में काफ़ी कॉमनली देखे गए हैं, तो डायरेक्ट फॉर्मूले से भी इसको हम कर सकते हैं, पर let's derive the formula as well. Alright, तो सवाल ये है कि ये मान लीजिए आपकी टेबल ऐसे रखी हुई है और उस टेबल के ऊपर आपने चेन को ऐसे रखा है कि उस चेन का, अ, लेट्स से टोटल लेंथ एल है और उसका टर्म मास एम है, तो उसका एल बाई एन पोर्शन जो है वो नीचे लटका हुआ है। अगर एल बाई एन ऊपर नीचे लटका हुआ है तो ऊपर जो पोर्शन है वो बचा L minus L by N, ये पोर्शन या ये लेंथ आपकी ऊपर होएगी। राइट, टोटल मास अगर एम है तो इसका मास जो आएगा वो होएगा टोटल में से एम बाई एन। अगर मान लो, अ, वन फोर्थ पोर्शन लटका हुआ है तो लेंथ कितनी हो गई, total length divide by 4, ये नीचे लटकी हुई है, मास कितना हो गया M divide by N, M by four for example, ये नीचे लटका हुआ है। राइट, सिमिलरली यहाँ पे इसका जो मास होएगा जो ऊपर है उसको आप लिखोगे M minus M by N, ये आपका इसका मास होएगा, ये इसकी लेंथ होएगी। राइट, अब हमें बताना है कि इन दोनों के बीच में कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन क्या होए, नहीं हमें बताना है कि कितना फ्रैक्शन ऑफ लेंथ नीचे लटके है। कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन अपने को म्यू दे रखा है, वो उसकी वैल्यू 0.25 बाद में हम, अ, ऐड करेंगे इसमें। तो इसकी वैल्यू कितनी होए, अ, म्यू की नहीं, इसके, अ, एन की वैल्यू कितनी हो कि ये सेफली यहाँ पे रह सके, सेफली एज इन ये नीचे अपने आप ना गिरे। ऑलराइट, अ, जैसे ही अपनी चेन है तो चेन एक सर्टेन पोर्शन इस चेन का नीचे लटका हुआ है, बाकी पोर्शन आपका टेबल पे। अभी तो यहाँ पे मेरे हाथ और इसके बीच में फ्रिक्शन है तो गिरने रही है, but there would come a length के इस लेंथ पे अगर हमने इसे गिरा रखा है तो ये अपने आप नीचे स्लाइड करनी शुरू हो जाएगी। तो कितनी लेंथ हो इसकी यहाँ पे मिनिमम कितनी वो हो कि इस सिचुएशन में हमारी, अ, चेन अपने आप स्लाइड ना करे। लेंथ की वैल्यू, एन की वैल्यू हमें बतानी है कितना फ्रैक्शन होएगा एन। ऑलराइट, अब इसको देखेंगे तो नीचे इसका, अ, ड्राइविंग फोर्स जो है वो इसका, अ, दिस एम जी, इसको एम को जी से मल्टीप्लाई करेंगे वो तो इसको नीचे खींच रहा है, इस एम को जी से और म्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फोर्स आपको रोक रहा है। तो यहाँ पे आपका जो फ्रिक्शन फोर्स है that should be greater than equal to जो आपका मास नीचे लटका हुआ है उसका M G times M by N G, इससे फ्रिक्शन फोर्स आपका ज़्यादा होना चाहिए। अगर ये है तो आपकी चेन वहीं पे रुकी रहेगी, स्लाइड नहीं करेगी। अब यहाँ फ्रिक्शन की वैल्यू हम म्यू एन और म्यू एम जी लिख सकते हैं। So this will be mu M minus M by N into G.
should be greater than equal to M by N into G. इसमें से अगर हम एम कॉमन ले लें तो M G M G cancel हो जाएगा, so this will be mu multiplied by one minus one by N should be greater than one by N. इसको अगर हम एन कॉमन ले लें यहाँ पे तो ये हो जाएगा एन माइनस वन। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं mu multiplied by N minus one should be greater than equal to one, ये अपनी, अ, इसकी वैल्यू आ जाएगी, ऑलराइट। और अगर इसमें, अच्छा इस सवाल में म्यू की वैल्यू हमें जो है वो पॉइंट फाइव दे रखी है, हमें एन की वैल्यू बतानी है, ऑलराइट। सो, अ, इसमें अगर वैल्यू रख देंगे म्यू की पॉइंट फाइव, अ, पॉइंट टू फाइव दी हुई है, पॉइंट टू फाइव का मतलब हो गया वन बाय फोर, ऑलराइट। तो ये हो गया one by four multiplied by mu minus one, uh, should be नहीं, हाँ, अ, N minus one, uh, should be greater than equal to one. इसको अगर हम उधर ले जाएंगे तो ये अपनी वैल्यू हो गई, अ, N minus one should be greater than equal to four, यानी कि N should be greater than equal to five. So इसका मतलब ये है कि जो एम बाई एन या एल बाई एन है वो आपकी फाइव होनी चाहिए। अ, फाइव का मतलब ये है कि आपकी जो नीचे लटकी हुई चेन है, सो ये हो गई L by five which means twenty percent of, uh, length L. तो आपकी twenty percent of total length L, uh, L by five, uh, will be twenty percent. So which means option number A would be the right answer.